देश में कोरोना का संक्रमण तेजी से फैलता जा रहा है। इसी बीच Lockdown भी धीरे धीरे खोला जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्रालय की रिपोर्ट के मुताबिक रोज मिलने वाले मरीजों की संख्या भी 9000 तक पहुँची है। पिछले एक हफ़्ते में कोरोना के करीब इकसठ हज़ार मामले सामने आए हैं। ऐसे में चिकित्सा क्षेत्र के एक्सपर्ट्स का कहना है कि यदि हालात नियंत्रण में नहीं रहे तो एक बार फिर Lockdown लगाना पड़ सकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक शुक्रवार को संक्रमण के एक दिन में रिकॉर्ड नौ हज़ार आठ सौ इक्यावन मामले सामने आए। वहीं दो सौ तिहत्तर लोगों की मौत हो गई। इसके बाद देश में संक्रमण के कुल मामलों की संख्या दो लाख छब्बीस हज़ार सात सौ सत्तर पर पहुँच गई है। वहीं मौत का आंकड़ा छह हज़ार तीन सौ अड़तालीस पर पहुँच गया है। कोरोना के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने Twitter पर कुछ आंकड़े साझा किए हैं। इसके मुताबिक स्पेन, जर्मनी, इटली और ब्रिटेन जैसे अधिकतर देशों ने अपने अपने यहाँ Lockdown और पाबंदियों को तब हटाया जब उनका कोविड 19 का ग्राफ या तो समतल हो गया या नीचे की ओर जाने लगा। भारत में कोविड 19 का ग्राफ Lockdown की अवधि में भी लगातार बढ़ता रहा, जहाँ 31 मई को समाप्त हुए बंद के चौथे चरण में और उसके बाद संक्रमण के मामलों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। कोरोना के संक्रमण के मामले पर गौर करें तो भारत दुनिया का सातवां सबसे प्रभावित देश बन गया है। उसके पहले अमेरिका, ब्राजील, रूस, ब्रिटेन, स्पेन और इटली आते हैं। डॉक्टर विकास मौर्य ने कहा कि जब चरणों में Lockdown खोला जाएगा तो मामलों में इजाफा होगा। बुनियादी रूप से Lockdown का इस्तेमाल महामारी से निपटने और उसके प्रकोप को रोकने की तैयारी के लिए किया जाता है। जब चरणों में Lockdown खोला जाएगा तो मामले बढ़ेंगे, लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि हालात बेकाबू नहीं हो और अगर ऐसा होता है तो Lockdown दोबारा लगाना पड़ सकता है। धार्मिक स्थलों, मॉल्स को खोलने की अनुमति भी दे दी गई है, लेकिन ये अनुमति देना जल्दबाजी वाला फैसला है, क्योंकि ये सुनिश्चित करना बहुत मुश्किल होगा कि लोग नियमों का उल्लंघन नहीं करें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.